बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। I am Mohammad Javed और आज हम बात करेंगे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में उनके जो बेसिक पॉइंट्स है उसी पर हमने डिस्कशन करनी है। कौन कौन से हैं हम डिस्कस करेंगे कि what is the difference between the C and C plus plus, C और C plus plus में क्या फ़र्क है। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे Classes किसको कहते हैं। इसके बाद हम ऑब्जेक्ट डिस्कस करेंगे। फिर हम डिस्कस करेंगे प्रॉपर्टीज़, Attributes या इसको वेरिएबल्स भी कहा जाता है, इसको डिस्कस करेंगे। इनके साथ इसका एक और इम्पोर्टेंट एलिमेंट है, Functions को कहते हैं, मेथड कहते हैं, बिहेवियर कहते हैं, इनको डिस्कस करेंगे। सो टाइम ज़ाया किए बगैर हम आगे बात को आगे बढ़ाते हैं। C and C plus plus. जब हम C plus plus को C के साथ कंपेयर करते हैं ना, तो याद रखें C is the subset of the C plus plus, यानी C क्या है, C plus plus का हिस्सा है, जबकि इसके मुकाबले में C plus plus is the superset of C। So C plus plus में क्या है, C भी पड़ी हुई है। सो, याद रखिए हम C plus plus के अंदर कोड रन कर सकते हैं किसका, C का, लेकिन C के अंदर C plus plus का कोड रन नहीं कर सकते। मतलब है कि जी C में C में C plus plus की कोडिंग रन नहीं होती, जबकि C plus plus में C की कोडिंग रन होगी। जो C plus plus की जो C है ना, इसमें जो प्रॉब्लम को अचीव किया जाता है, प्रॉब्लम को, प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन अचीव किया जाता है या जो सोल्यूशन निकाला जाता है वो बेस करता है किस चीज़ पर, Functions पर बेस करता है या प्रोसीजर पर बेस करता है। यानी इसका जो प्रोग्राम होगा ना वो डिवाइड किया जाता है छोटे छोटे यूनिट्स में। इन यूनिट्स को टेक्निकली क्या कहते हैं, Functions कहते हैं। इस वजह से C को क्या कहा जाता है, फंक्शन ड्रिवन लैंग्वेज भी कहा जाता है। जबकि इसके मुकाबले में जो C plus plus में सोल्यूशन निकाला जाता है किसी प्रॉब्लम का, वो बेस करता है किस चीज़ पर, Objects पर बेस करता है। इस वजह से C plus plus हमारे पास क्या है, ऑब्जेक्ट ड्रिवन लैंग्वेज है। यानी यहाँ पर जो प्रॉब्लम है ना, वो इसका जो सोल्यूशन निकालेंगे ना, इसका जो हल निकालेंगे, उसके लिए हम क्या बनाते हैं, Objects बनाते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हैं। इंशाल्लाह इसके थोड़ी बाद इसको डिस्कस करते हैं। C में वर्चुअल और फ्रेंड फंक्शन का कोई कंसेप्ट नहीं है, यानी इस यूज़ नहीं कर सकते, जबकि C plus plus में हम वर्चुअल फंक्शन और फ्रेंड फंक्शन दोनों यूज़ कर सकते हैं, दोनों से काम ले सकते हैं। वर्चुअल फंक्शन की मदद से क्या होता है, वर्चुअल फंक्शन की मदद से आप पॉलीमॉर्फिज्म इंप्लीमेंट करते हो, और फ्रेंड फंक्शन की मदद से हम क्या करते हैं, फ्रेंड फंक्शन की मदद से हम किसी ऑब्जेक्ट के प्राइवेट और प्रोटेक्टेड मेंबर को एक्सेस कर सकते हैं। इंशाल्लाह ये हमारे डिटेल में टॉपिक्स है। आगे जब हम आगे बढ़ेंगे तो ज़िंदगी रही तो इसको हम डिटेल में समझेंगे और इनके प्रैक्टिकली भी करेंगे।
C में ऑपरेटर ओवरलोडिंग नहीं होती है, यानी इसका कंसेप्ट नहीं है, पॉसिबल नहीं है, जबकि C++ में ऑपरेटर ओवरलोडिंग बाकायदा की जाती है। What is operator overloading? Operator overloading की मदद से हम क्या कर सकते हैं, किसी ऑपरेटर को additional task, additional meaning, additional operation, additional work assign कर सकते हैं। सपोज मैं कहता हूँ कि जी मेरे पास प्लस एक ऑपरेटर है जो कि क्या करेगा, कैलकुलेशन करेगा यानी एडिशन करेगा। मैं चाहता हूँ इनके अलावा भी ये मज़ीद काम करें। सो ये जो मज़ीद टास्क मैं इसको असाइन कर रहा हूँ, this is called operator overloading. C में जो Functions होंगे ना वो सिक्योर नहीं होते, यानी इसका जो डेटा होगा ना, वो जो डेटा है वो इजीली एक फंक्शन दूसरे फंक्शन से एक्सेस किया जा सकता है, कोई इशू नहीं होता है। So data can easily access by external functions. जबकि यहाँ पर C++ में हमारे पास जो डेटा और Functions होंगे ना वो रखे जाते हैं किसके अंदर, ऑब्जेक्ट के अंदर रखे जाते हैं, इसलिए ये Functions और डेटा एक्सेस नहीं हो सकता जब तक एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट को अलाउ ना करें। C++ support करती है प्रोसीजरल प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस। इसका जो पैराडाइम है वो प्रोसीजरल लैंग्वेज है, मतलब क्या है, प्रोग्राम को डिवाइड किया जाता है छोटे छोटे यूनिट्स में, छोटे छोटे पार्ट्स में, और इनको Functions कहते हैं। जबकि C++ का जो पैराडाइम है वो क्या है, वो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है। मतलब क्या है कि इसमें तो प्रोसीजरल प्रोग्रामिंग होती होती है, क्योंकि ये तो सुपर सेट है ना C++, procedural programming होती है, साथ ही ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग भी इसमें होती है। तो जो हमारा मेन फोकस है वो है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। C में जो प्रोग्राम्स हैं ना वो डिवाइड किए जाते हैं मॉड्यूल्स में और प्रोसीजर में, और इनको हम टेक्निकली क्या कहते हैं, Functions कहते हैं। C++ में जो प्रोग्राम डिवाइड किया जाता है वो Classes पर बनता है, यानी Classes पर डिवाइड किया जाता है, और Classes के अंदर क्या होते हैं, Functions होते हैं, और फंक्शन के साथ डेटा होता है। सो अगर आप गौर से देखें यहाँ पर, तो हमारे पास यहाँ पर कलेक्शन ऑफ जो प्रोग्राम का कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम क्या होगा, Functions होगा। यहाँ पर क्या है, Classes है और Classes के अंदर Functions होंगे, और Functions ऑपरेट होंगे किस पर, डेटा पर ऑपरेट होंगे। C language does not provide the feature of namespace. ये नेम स्पेस को सपोर्ट नहीं करता कि नेम स्पेस, जबकि यहाँ पर हमारे पास क्या है, यहाँ पर C में हमारे पास हेडर्स होते हैं, हेडर फाइल्स होते हैं, जबकि C++ में आप नेम स्पेस को यूज़ कर सकते हैं। नेम स्पेस क्या है, namespace is a collection of related classes. जो Classes होंगे, जो रिलेटेड Classes का एक ग्रुप होता है, this is called what, namespace. Java में जावा लैंग्वेज को पैकेजेस भी कहा जाता है। सो ये चीज़ें C में नहीं है।
C does not provide direct support for the error handling. इसमें हम एरर हैंडलिंग डायरेक्ट नहीं कर सकते और इस जो टेक्निकल टर्म इसके लिए यूज़ किया जाता है वह एक्सेप्शन हैंडलिंग कहा जाता है। हम यहाँ पर एक्सेप्शन हैंडलिंग नहीं कर सकते। एक्सेप्शन हैंडलिंग अगर हम करना चाहें तो हम दो मुख्तलिफ फंक्शंस की मदद से इसको कर सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट फैसिलिटी हमारे पास नहीं है। जबकि C++ में एक्सेप्शन हैंडलिंग आप किसकी मदद से करते हैं? ट्राई एंड कैच ब्लॉक की मदद से आप आराम से कर सकते हैं। सो ट्राई कैच ब्लॉक ब्लॉक की मदद से आप क्या कर सकते हैं? आप एक्सेप्शन हैंडलिंग को कर सकते हैं। एक्सेप्शन हैंडलिंग बेसिकली एक टेक्निक है जो कि रन टाइम एरर्स को कंट्रोल करने के लिए यूज़ की जाती है। Inheritance is not possible in the C. C में आप इनहेरिटेंस नहीं कर सकते। इनहेरिटेंस एक मेन फीचर है किस चीज़ का? ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का। सो C++ में आप इनहेरिटेंस आराम से कर सकते हो। इनहेरिटेंस क्या है? इंशाल्लाह फिर दोबारा कहता हूँ, मुझे बार बार यही वर्ड यूज़ करने पड़ते हैं कि जी हमारे अलहदा टॉपिक्स है, इस पर हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे। बहरहाल इनहेरिटेंस क्या है? आपके पास जो क्लास होती है ना, एक क्लास आपने बना ली, ठीक है जी, एक काफ़ी ज़्यादा कोड कर लिया और आप चाहते हैं कि जी इसी क्लास की बुनियाद पर मैंने एक और क्लास बनाना है। सपोज़ आपने एक क्लास ए बना ली, आप चाहते हैं कि जी मुझे एक और क्लास चाहिए बी, और ऑलमोस्ट बी मुझे चाहिए, और आप चाहते हैं कि मुझे ऑलमोस्ट इसमें इस एक ए का जो डेटा है वो कोड भी चाहिए। तो अब ये नहीं करेंगे कि बी में दोबारा कोडिंग करें, बल्कि यही कोड आप क्या करेंगे, यही जो कोड है ना ए का कोड, वो आप इनहेरिट करेंगे किसमें, बी में। So this technique is called what, inheritance. Urdu में इसको विरासत कहते हैं, जिस तरह बाप से बेटे को विरासत में चीज़ें मिलती हैं। I hope मेरे ख्याल में थोड़ा बहुत आप लोग समझ रहे हैं। In the C variable should be defined at the beginning of the program. ये बड़ा इस मसला है कि जी सी में जब आप प्रोग्रामिंग करते हैं ना, तो जो वेरिएबल आप यूज़ करेंगे वो बिल्कुल टॉप में आप पहले डिक्लेयर करेंगे, इसके बाद आप इसको यूज़ कर सकते हैं। C++ में ये इशू नहीं है। C++ में जब भी आपको, जहाँ भी आपको वेरिएबल की ज़रूरत होती है आप उधर डिक्लेयर करें और फिर यूज़ करें। यानी at the beginning, at the top of program आपको वेरिएबल बनाने की ज़रूरत नहीं है। Anywhere you can declare then you can use it. While in the C we are bound first declare the variable at the top of the program, then we can use it, right? C में हम फंक्शन ओवरलोडिंग भी नहीं कर सकते, ठीक है जी। फंक्शन ओवरलोडिंग किसको कहते हैं कि जी आप एक से ज़्यादा फंक्शन एक नाम के साथ डिफाइन करके डिफरेंट सिग्नेचर सिग्नेचर की मदद से करते हैं। यानी आप एक नाम से एक से ज़्यादा फंक्शन डिफरेंट सिग्नेचर के साथ डिक्लेयर कर लेते हो, बना लेते हो। This is called function overloading. इंशाल्लाह हम आगे इसको पढ़ेंगे। जबकि C++ में हम ये फंक्शन ओवरलोडिंग कर सकते हैं।
C में जो हमारे पास इनपुट आउटपुट के लिए जो फ़ंक्शन यूज़ किए जाते हैं, एक स्कैनएफ है, दूसरा प्रिंटफ है। सो प्रिंटफ की मदद से हम मॉनिटर पर डिस्प्ले लेते हैं, स्कैनएफ की मदद से हम रन टाइम डेटा एंटर करते हैं। यही काम यानी इनपुट आउटपुट के लिए हम C++ में यूज़ करते हैं, एक सी इन है और दूसरा सी आउट है, ये दोनों यूज़ किए जाते हैं और इनके साथ ये ऑपरेटर यूज़ होते हैं, ठीक है जी। लेकिन शॉर्ट करके हम क्या कहते हैं, सी इन और सी आउट कहते हैं। ये था हमारा कंपैरिजन C और C++ का। वैसे तो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन मैंने इसमें से गिने चुने पॉइंट यहाँ पर इंक्लूड किए थे। क्लास मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट शुरू हो गया। अच्छा, इसको समझते हैं, आज थोड़ा बहुत इस पर डिस्कशन करते हैं। कहा जाता है कि जी class is a blueprint or a set of instruction to build a specific type of objects. अगर आप Objects बनाना चाहते हैं ना, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, आप क्लास बनाएंगे। क्लास बेसिकली टेम्पलेट होता है, आइडिया होता है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होता है, जिसकी बुनियाद पर फिर क्या बनता है, Objects बनता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर है किस चीज़ का, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का। यानी जिस ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग बेसिकली हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट ही यूज़ करते हैं। अब ऑब्जेक्ट किस चीज़ से बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा किससे, क्लास से बनेगा। जब क्लास नहीं होगा तो ऑब्जेक्ट नहीं हो सकता है। तो इसलिए हम कहते हैं कि जी class is the template, is the idea, is the blueprint of the object. आगे मैंने एक डिटेल दी है, इसमें हमें मज़ीद समझ में आएंगे। एक दो एग्जांपल मैंने यहाँ पर रखे हुए, तब हमें पता लगेगा। कहते हैं कि जी it's the basic concept of object oriented programming, और जिस तरह हम उसको डेली लाइफ में भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है जी। डेली लाइफ में मैं एक दो तीन एग्जांपल अभी आपको देता हूँ। कहा जाता है कि जी C++ में क्लास क्या है, बिल्डिंग ब्लॉक्स है, जिसकी मदद से हम क्या करते हैं, हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग करते हैं। क्लास के बारे में ये भी कहा जाता है, कुछ शायद मैंने मज़ीद दिया कि नहीं देखा, ओके जी, ये मैं देख रहा था। क्लास के बारे में हम ये भी कहते हैं कि जी ये एक यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप है। जिस तरह हमारे पास बिल्ट इन डेटा टाइप होते हैं ना, इंट, फ्लोट, चार वगैरह होते हैं ना, इसी तरह हम जब यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप बनाना चाहते हैं तो हम क्लास भी उसमें एक इंक्लूडेड है। और इस क्लास के अंदर क्या होंगे, मेंबर्स होंगे, यानी वेरिएबल्स होंगे और Functions होंगे, इनके Functions होंगे। इस फंक्शन की मदद से हम क्या करते हैं, इन डेटा पे ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, टास्क अप्लाई करते हैं। अच्छा, अगर हमने ये डेटा मेंबर्स या फंक्शन इम्प्लीमेंट करने, यूज़ करने, इस्तेमाल करने ना, तो हम क्या करते हैं, इस क्लास का क्या बनाते हैं, इंस्टेंस बनाते हैं, और इन इंस्टेंस को क्या कहते हैं, Objects कहा जाता है।
अब ज़रा बात करते हैं ऑब्जेक्ट की। An object is the instance of a class. Class को जब हम मेमोरी में जगह देते हैं ना, तब ये क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट बनेगा। When a class is defined, जब आप एक क्लास बनाते हो तो ये मेमोरी में कोई जगह इस कैश नहीं होती। मेमोरी मीन मेन मेमोरी, अच्छा यानी प्राइमरी मेमोरी की हम बात कर रहे हैं। लेकिन हम चाहते हैं कि जी क्लास को हम मेमोरी में जगह देना चाहते हैं, तब हम क्या करेंगे, उस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं। जब हम ऑब्जेक्ट बना लेते हैं तो वो क्लास मेमोरी में एडजस्ट हो जाती है। But the physical representation of class into memory is called, ये क्लास नहीं चाहिए, यहाँ पर ऑब्जेक्ट लिखना चाहिए, ठीक है जी। ये गलत लिखा गया है, शायद मुझसे गलती हुई है, मेरा भी ध्यान नहीं था। एनी how so sentence को आप इस तरह रीड करें, the physical representation of class into memory is called object. मैं ये सही कर लूँगा, ठीक है। अच्छा, एक इसके साथ मज़ीद दो छोटे पॉइंट हैं, इसको देखते हैं। इसको Attributes कहा जाता है, इसको प्रॉपर्टीज़ कहा जाता है और टेक्निकल टर्म में इसको वेरिएबल्स कहा जाता है या डेटा डेटा मेंबर्स भी कहा जाता है। The characteristics of an objects are known as a properties or attributes. जो Objects होगा ना कि जी Objects ने की जो क्वालिटीज़ हैं, जो फीचर्स हैं, जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उसको हम क्या कहेंगे? उसको हम वेरिएबल्स कहते हैं, Attributes कहते हैं। यानी Objects ने हम किन काम के लिए बनाया, इसका काम क्या है, ये किन चीज़ों पे काम करेगा, इनको कहते हैं क्या? Attributes कहते हैं। मैं बार बार कह रहा हूँ, ये जब हम ख़त्म करते हैं इसके बाद हम एक दो तीन दो एग्जाम्पल मैंने दिए, इस पर जब हम डिस्कशन करेंगे तब हमें क्लास भी क्लियर हो जाएगा, तब हमें ऑब्जेक्ट भी क्लियर हो जाएगा, तब हमें ये Attributes भी क्लियर हो जाएंगे। इनको डेटा भी कहते हैं। क्या डेटा? सपोज आपने एक ऑब्जेक्ट लिया है, सपोज आपने एक स्टूडेंट नाम का ऑब्जेक्ट लिया है, ठीक है जी। मैं ज़रा चलो थोड़ा बहुत समझा भी देता हूँ क्योंकि टाइम है। एक स्टूडेंट क्लास है हमारे पास, चलो ठीक है जी। अब स्टूडेंट की क्या होनी चाहिए? आईडी होनी चाहिए, बिल्कुल जी होनी चाहिए। स्टूडेंट का नेम होना चाहिए, जी होना चाहिए। स्टूडेंट ने किस कोर्स में एडमिशन लिया है, कोर्स भी मालूम होना चाहिए। स्टूडेंट का अगर एड्रेस है तो वो भी होना चाहिए। स्टूडेंट का अगर कंटेक्ट नंबर है तो वो भी होना चाहिए। अब देखो ये ये जो चीज़ें ना, ID, student name, course, student address, क्या ये स्टूडेंट से रिलेटेड नहीं है? बिल्कुल जी है। स्टूडेंट को डिस्क्राइब नहीं कर रहे हैं, कर रहे हैं ना। So these are called actually what? Attributes. ये Attributes है, यानी ये वो डेटा मेंबर है जिसमें वैल्यू स्टोर होंगी।
This properties can be used to describe the objects. तो ये Objects की क्या बनाते हैं, Objects की एक्सप्लेनेशन देते हैं कि जी जो Objects हमने लिए किन काम के लिए लिया हुआ है। एक एग्जांपल मैंने यहाँ पर वैसे जनरल लिखा हुआ है। For example the properties of an object of object a person, यानी एक आदमी की क्या क्वालिटीज़ हो सकती है, क्या Attribute हो सकते हैं। उसका नाम होगा जी, बंदे का नाम भी होता है, बंदे का एज भी होता है, बंदे का वेट भी होता है, बंदे का हाइट भी होता है, बंदे का डेट ऑफ बर्थ भी होता है, एटसेट्रा एटसेट्रा। अब हमारे पास एक दूसरा पॉइंट है, वो है फंक्शन। फंक्शन को मेथड भी कहते हैं, फंक्शन को बिहेवियर भी कहते हैं। An object can perform different task and actions. एक जो Object है उसे आप डिफरेंट एक्टिविटीज़ परफॉर्म करवाते हो। ये जो एक्टिविटीज़ होती है ना, ये जो टास्क होते हैं ना, इसको क्या कहते हैं, Functions कहते हैं। The function that can perform by an object are known as the function or methods. So वो एक्शंस, वो टास्क, वो एक्टिविटीज़ जो कि हम क्या करते हैं किसी Object से करवाते हैं ना, तो उसको हम क्या कहेंगे, मेथड कहते हैं, इसको Functions कहते हैं। मैं जनरल एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, ठीक है। इस तरह देखो, अभी हमने एक एग्जांपल यहाँ पर देखा था कि जी एक पर्सन, एक पर्सन की क्या क्वालिटीज़ होती है, यानी एक आम आदमी की, उसका जी नाम होना चाहिए, उसका एज होना चाहिए, उसकी वेट वेट होनी चाहिए, क्या इसकी वेट है, वेट, इनकी हाइट क्या है, ठीक है जी। अब ये बंदा जो है ना, ये कुछ एक्शन भी करता है, ठीक है जी। एक्शन क्या कर सकता है, क्या ये बंदा खाता है, ईटिंग करता है कि नहीं करता है। ये बंदा वॉकिंग करता है, जी करता है। ये बंदा दौड़ता है, रनिंग करता है, जी करता है। ये बंदा स्टडी करता है, जी स्टडी करता है। ये बंदा गेम खेलता है, जी खेलता है। ये बंदा स्लीपिंग करता है कि नहीं। ये एक्शन देखो, इस कॉमन बंदा जो है ना, यानी आम सा एक बंदा है, ये इनके एक्शन है कि नहीं, बिल्कुल जी ये इनके एक्शन है। इनको कहते हैं क्या, Functions कहते हैं। ओके जी, चलो मैं एक छोटा सा, एक दो एग्जांपल मैंने यहाँ पर रखे, इस पर हम बात करते हैं। कार, देखो कार हमारे पास क्या है, एक क्लास है। अब कार की क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हो सकती है, यानी एक कार की क्या क्या क्वालिटीज़ हो सकती हैं, जिसमें नंबर ऑफ डोर्स होने चाहिए, कितने होने चाहिए, दो होने चाहिए, तीन होने चाहिए, बास के डोर चार होते हैं, बास के दो होते हैं। पैसेंजर सीट कितने होने चाहिए, पैसेंजर सीट कितने होने चाहिए, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, डिपेंड करता है ना, एक भी हो सकता है।
नंबर ऑफ़ व्हील्स, पहिए कितने होने चाहिए जी? चार पहिए हो सकते, दो पहिए हो सकते, तीन हो सकते हैं। बॉडी कलर क्या है इसका? वाइट है, ग्रीन है, कलर है। मॉडल कौन सा है? टू थाउजेंड की है, टू थाउजेंड फाइव की है, टू थाउजेंड ट्वेंटी की है, नया मॉडल है कि नहीं? तो देखो ये एक कार की Attributes है कि नहीं, एक कार को डिस्क्राइब कर रहे हैं कि नहीं कि जी कार में क्या क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए। सो इनको हम क्या कहते हैं? Attributes कहते हैं। ओके जी। अब कार क्या कर सकती है, कार का फंक्शन क्या है जी? ड्राइव के लिए यूज़ होती है कि नहीं? इसमें ब्रेक लगते हैं, ये ब्रेक भी लगते हैं। मूव होती है जी, मूव होती है। रिवर्स गियर्स में लगते हैं जी, लगते हैं। राइट टर्न लेती है, राइट टर्न लेती है जी, लेफ्ट टर्न लेती है, लेफ्ट टर्न लेती है, रिवर्स आती है जी, आती है। पार्क हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। तो इनके फंक्शन है कि नहीं? बिल्कुल जी। तो देखो ये ये फंक्शंस हो गए और ये क्या हो गए, इनके Attributes हो गए। सो इन्हीं की मदद से हम क्या करते हैं, हम एक कार को डिस्क्राइब करते हैं। अब बात यह कि जी कार बजाते खुद क्या है, ये क्लास है। अब इस कार के अगर हम रियल एग्जांपल देखते हैं ना, तो हम कहते हैं कि G L I, X L I या और जितने लेटेस्ट वर्जन जो लेटेस्ट कार्स आई हुए, तो देखो जी एल आई हो गया, एक्स एल आई हो गया या वी हो गया, वट जो भी हो गया, ये क्या है, ये Objects है। यानी इनकी शेप में हम क्या देख रहे हैं, कार देख रहे हैं। यानी ये रियल लाइफ हमारे पास क्या है, इनके एग्जाम्पल्स है, रियल लाइफ इसके क्या है हमारे पास Objects है। हम कहते हैं ना, हमने शुरू में कहा था कि what is object, object that has attributes and characteristics and properties. So हमने ऑब्जेक्ट के बारे में ये पढ़ा था ना कि जी वो ऑब्जेक्ट क्या होता है, जिसमें क्वालिटीज़ होती है जो कि डिफरेंट बिहेवियर परफॉर्म कर सकता है। एक और सिंपल से एग्जांपल देखते हैं, डॉग। अब डॉग जो करेक्टरिस्टिक्स होते हैं ना, उनकी एज होती है, इनकी हाइट होती है, इनका कलर होता है, इनका वेट होता है, ठीक है जी। ये अमूमन डॉग के होते हैं कि नहीं, आप कोई भी एनिमल ले लें, बहरहाल मैंने यहाँ पर डॉग लिया हुआ है, ठीक है जी, ओके जी। डॉग कितने साल का है, दो साल का है, एक साल का है, ठीक है जी। हाइट इसकी कितनी है, कलर्स का क्या है, ग्रीन है, कलर है, ग्रीन तो खैर नहीं होते हैं, ब्लैक है, वाइट है, जो भी है। वेट इसका कितना है, पाँच के जी का है, दो के जी का है। हाइट इसकी कितनी है, हमारे पास छोटे जो डॉग्स होते हैं ना और बड़े डॉग्स भी होते हैं। अच्छा, ये डॉग्स क्या करते हैं, ईटिंग करते हैं जी, ईट करते हैं, स्लीपिंग करते हैं, करते हैं, बैठते हैं जी, बैठते हैं, रनिंग करते हैं जी, रनिंग करते हैं, बार्किंग करते हैं, भौंकते हैं, बिल्कुल जी भौंकते हैं, ठीक है ना। तो इनकी क्या है, करेक्टरिस्टिक्स हो गए। एनी क्वेश्चन नहीं है? अच्छा, सो ये था हमारा टॉपिक। फिर भी कोई इशू है तो आप लोगों से कांटेक्ट कर सकते हो मेरे दी हुई ईमेल आईडी पर। Thank you ji.